पटना की बेटियाँ अब आसमान छुएंगी। जी हाँ, पटना की 40 छात्राओं का चयन एयर होस्टेस के लिए हुआ है। अब ये सभी 40 बेटियाँ आसमान में उड़ान भरेंगी। पटना की 40 बेटियाँ का चयन एयरलाइन विमान के एयर होस्टेस के तौर पर हुआ है। दरअसल ये सभी लड़कियाँ पटना जेडी विमेंस कॉलेज की छात्रा है और वहीं पर एयरलाइन की तरफ से प्लेसमेंट लाया गया था और इसी प्लेसमेंट में 40 लड़कियों का सिलेक्शन एयर होस्टेस के तौर पर हुआ है। पूरी खबर आपको आगे रिपोर्ट में बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन पीयूष के साथ और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। पटना स्थित जेडी विमेंस कॉलेज में ये एयरलाइन कंपनी की तरफ से प्लेसमेंट का आयोजन किया गया था और उसी प्लेसमेंट में 40 लड़कियों का चयन एयर होस्टेस के रूप में हुआ है। आपको बता दें कि इसके लिए एक परीक्षा का आयोजन किया गया था। इस परीक्षा में कॉलेज की लगभग साढ़े तीन सौ लड़कियों ने भाग लिया और उसके बाद कंपनी की तरफ से ऑनलाइन तरीके से टेस्ट लिया गया और उसके बाद सभी लड़कियों ने परीक्षा में भाग लिया और परीक्षा के बाद 138 लड़कियों का चयन किया गया, जिसके बाद चुने गए सभी 138 लड़कियों का इंटरव्यू हुआ और इंटरव्यू के बाद ही 40 लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है। इंटरव्यू में जितनी भी लड़कियों का चयन हुआ है वो सभी लड़कियां एयरलाइंस की ट्रेनिंग में शामिल होंगी और उसके बाद पटना के सभी 40 बेटियां उड़ान भरने के लिए तैयार हो जाएंगी। इस बारे में जब कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर मीरा कुमारी से बातचीत की गई तो उन्होंने पूरी प्रक्रिया समझाई है कि किस तरीके से कॉलेज में समय-समय पर प्लेसमेंट का आयोजन करवाया जाता है और उस प्लेसमेंट में कॉलेज की सभी लड़कियां भाग लेकर देश के बड़े-बड़े कंपनियों में काम करती हैं। कॉलेज प्रिंसिपल कहती हैं कि हमारे कॉलेज के 40 बच्चों का सिलेक्शन जब एयरलाइंस कंपनी में हुआ तो हम इस बात से बेहद खुश हैं और उन सभी 40 लड़कियों को बहुत सारी शुभकामनाएं देते हैं। इन सभी लड़कियों ने कॉलेज के साथ-साथ पूरे बिहार का नाम रोशन किया है। इस बारे में जब प्लेसमेंट सेल के सदस्य डॉक्टर मृणाल मंजूरी से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि हमारे कॉलेज की 340 छात्राओं ने एयरलाइंस के द्वारा आयोजित प्लेसमेंट कार्यक्रम में भाग लिया था और इसके बाद इस कार्यक्रम में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाकर ऑनलाइन तरीके से टेस्ट भी दिया गया। डॉक्टर मृणाल मंजूरी ने ये भी बताया कि एकेडमी के सीईओ मनीष कुमार ने पहले चरण में छात्राओं के द्वारा एग्जाम दिलवाया था और उसके बाद जब 138 छात्राओं का चयन इंटरव्यू के लिए हुआ तो प्लेसमेंट के दूसरे चरण में सभी छात्राओं ने इंटरव्यू में भाग लिया और उसके बाद ग्रुप डिस्कशन का भी आयोजन करवाया गया था, जिसमें कि कुल मिलाकर 40 छात्राओं का चयन हुआ है। इस चयन प्रक्रिया के बाद सभी 40 छात्राएं एयरलाइंस कंपनी की तरफ से आयोजित ट्रेनिंग में भाग लेंगी और इसके बाद विमान में उड़ान भरने के लिए सभी बेटियां तैयार हो जाएंगी। प्लेसमेंट प्रक्रिया में प्लेसमेंट सेल के समन्वयक डॉक्टर नंदिनी मेहता, डॉक्टर रंजू सिंह और डॉक्टर सुमिता सिंह मौजूद रहीं। आपको बता दें कि एयर होस्टेस बनने के लिए प्रक्रिया बेहद सरल है। इसके लिए अगर कोई भी छात्रा आवेदन डालना चाहती है तो इसके लिए सबसे पहले अभ्यर्थी किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से इंटर तक की पढ़ाई की हुई होनी चाहिए और इसके बाद सीधे किसी एयरलाइंस कंपनी में ट्रेनिंग ले सकती हैं। इसके बाद उस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से लिए गए एंट्रेंस एग्ज़ाम को भी पास करना होता है और लड़कियाँ जैसे ही एग्ज़ाम पास करती हैं वैसे ही वो ट्रेनिंग में भाग ले सकती हैं। बाकी इसके अलावा एक और प्रक्रिया ये भी है कि देश की कई सारी एयरलाइंस कंपनी की तरफ से समय-समय पर कई कॉलेजों में जाकर प्लेसमेंट ली जाती है और इस माध्यम से भी बच्चियां केबिन क्रू में शामिल होती हैं। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि एयर होस्टेस या फिर फ्लाइट अटेंडेंट या फिर केबिन क्रू एयरलाइन कंपनियों के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं, जिसकी जिम्मेदारी ये होती है कि वो एयरलाइन विमान या फिर किसी भी विमान पर जो यात्री सफ़र कर रहे हैं उनके सुरक्षा और सुविधा का बेहतर ख्याल रखे। एयर होस्टेस बनने की जो योग्यता है वो ये है कि न्यूनतम आयु कम से कम 18 से 21 साल के बीच होनी चाहिए। इसके साथ साथ लंबाई 5 फीट अनिवार्य है। इसके बाद लंबाई के हिसाब से वजन भी अनुपात में होना चाहिए और शरीर में कोई भी टैटू या फिर पियर्सिंग नहीं होनी चाहिए। इसके बाद अभ्यर्थी ट्रॉली उठाने में सक्षम हो। इसके साथ साथ अगर कभी आपातकाल की स्थिति बन जाए तो वो खिड़की और दरवाज़ा आसानी से खोल पाए। अभ्यर्थी कोई भी मानसिक बीमारी से ग्रसित नहीं होनी चाहिए और आंखों की रोशनी कम से कम ट्वेंटी बाई फोर्टी होनी ही चाहिए। बाकी मुख्य बात यही है कि पटना की बेटियों का चयन एयर होस्टेस में हुआ है और वो सभी लड़कियां उड़ान भरने के लिए तैयार हो चुकी हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।